नमस्कार दोस्तों जाटमन लाइब न्यूज में आपका स्वागत है अपने आज पास के छेत्रे के न्यूज को देखते रहने के लिए चैनल को सब्सक्राइब कर बेल आइकन बटन को दवाए साथ ही इसके सभी वीडियो को लाइब कोमेंट कर ज्यादा ज्यादा सेयर किजि मंगलवार को परधान मंत्री नरेंद मोधिने गुजरात से देश को दस नई बंदे भारत ठ्रेनों का तोफा दिया जिसमें जार्खन के लिए तिसरी बंदे भारत ठ्रेन सामिल है जो राची से वरांडशी तक चलेगी बंदे भारत के आने से राची से वरांशी का सफर आठ घंटे में पूरा होगा अब समचार बिस्तार से पूरा न्यूज को जानने के लिए वीडियो को अंतक देखे मंगलवार को परधान मंत्री नरेंद मोधी ने गुजरात से देश को 10 नई बंदे भारत ट्रेन का तोफा दिया जिसमें जार्खन के लिए तिसरी बंदे भारत ट्रेन भी सामिल है इस खास होसर पर पिम मोदी ने रांची से वरांची के बीच चलने वाली इस ट्रेन को हरी जंडी दिखा कर रवने किया है यह ट्रेन जो हफ्ते में 6 दिन चलेगी गुरुवार को छोड़ कर 571 किलोमीटर की दूरी को मात्र 7 गहंटे 50 मिनट में तै करेगी परधान मंत्री नरेन मोदी द्वारा रांची से वरांची के बीच बंदे भारत ट्रेन के शुरुआत नकेवल जारखन बलकि पूरे देश के लिए एक बड़ी उपलब्दी है करायेगी यात्रियों को दी जाएगी बंदे भारत ट्रेन में आदुनिक सब्धाय आठ कउच वाली स्ट्रेन में कूल 530 सीटें हैं जिसमें यात्रियों को आदुनिक सुब्धाय परधान की जाएगी रांची से वरांदशी के लिए चेर कार किराया कैटरिन सहीं 155 रुपे और बिना कैटरिन के 1160 रुपे है वही एक जूटीव क्लास में कैटरिन के साथ यात्रा करने का किराया 275 रुपे और बिना कैटरिन के 235 रुपे है वरानसी से राची लोटते समय किराया थोड़ा अलग है इसमें एक जूटिव क्लास कैटरिन सहित 275 रुपे और बिना कैटरिन के 235 रुपे है चेयर कार में कैटरिन सहित किराया 1450 रुपे और बिना कैटरिन के 1160 रुपे है समय साड़नी और स्टोपेज बंदे भारत ट्रेन राची से प्रति दिन सुबह 5 बज कर 10 मिनट पर रवाना होगी और दोपर 1 बजे बरांटसी पहुँचेगे वाप्षी में बरांटसी से साम चार बज कर 5 मिनट पर खुलकर रांची रेलवे स्टेशन 11 बज कर 55 मिनट पर पहुँचेगे इस रूट पर ट्रेन के विभीन स्टॉपेज भी होंगे जिसमें मूरी, बोकारो, स्टील, सिटी कोडर्मा, गया ससराम और पंडित दिन द्यालुपाद्या जक्षन सामिल है जारखंड को मिले बंदे भारत की तिसरी सोगात यह जारखंड के तिसरी बंदे भारत ट्रेन है इसमें पहले राची और पटना के बीच पहली बंदे भारत ट्रेन को 27 जून 2023 को और दूसरी ट्रेन को 24 दिसमबर 2023 को राची से हावडा के बीच परधान मंत्री मोधीन हरी जंडी दिखा कर रवाना किया था इन ट्रेनों की शुरुवात से नकेवल यातरा का समय कम होगा बलकी यात्रियों को अधिक सुभधा जनक और आराम दायक यातरा का अनुभव भी होगा